Welcome to Steno Dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। Ready start. अहमदाबाद के एक कोविड अस्पताल में आग लगने और उसके विकराल रूप ले लेने की वजह से कम से कम आठ कोरोना मरीजों की मौत की घटना से एक बार फिर अस्पताल प्रबंधन की लापरवाही की इंतहा सामने आई है। यह एक विचित्र स्थिति है कि मौजूदा समय में कोरोना महामारी के मद्देनज़र जिन अस्पतालों को सबसे ज़्यादा सावधानी, चौकसी और सुव्यवस्थित जगहों के रूप में देखा जा रहा है, वहाँ भी इस तरह के हादसों की स्थितियाँ बनने दी जाती हैं। अहमदाबाद के नवरंगपुरा में स्थित अस्पताल के आईसीयू में गुरुवार तड़के तीन बजे आग लगी और वह पूरे अस्पताल में फैलती चली गई। रात में इस वक्त आमतौर पर लोग नींद में होते हैं और अचानक किसी हादसे की स्थिति में तुरंत अपने बचाव की पर्याप्त कोशिश नहीं कर पाते। यही वजह है कि आठ लोगों की नाहक जान चली गई। हालाँकि बाद में अग्निशमन दस्ते ने आग पर काबू पा लिया और कई लोगों की जान बचाई जा सकी। इसके बावजूद यह अफसोसनाक यह है कि जिस अस्पताल में यह हादसा हुआ, वह कोविड 19 के मरीजों के इलाज के लिए खास तौर पर तैयार किया गया था। यानी जब विशेष व्यवस्था और सुरक्षा प्राप्त अस्पतालों में लापरवाही का यह आलम है तो लोग और कहाँ से उम्मीद करें। अब एक रिवायत की तरह सरकार ने मामले की त्वरित जाँच कराने और हादसे में मृतकों के परिजनों और घायलों को मुआवजा देने की घोषणा की है। क्या हादसे के बाद दुख जताने या मुआवजे की औपचारिकता से मृतकों या उनके परिवारों को होने वाले नुकसान की वास्तविक भरपाई हो पाती है? सवाल है कि ऐसी किसी बड़ी और जानलेवा घटना के बाद ही संबंधित सभी संबंधित महकमों की सक्रियता क्यों दिखाई देने लगती है? अगर अस्पताल में व्यवस्था से संबंधित हर चीज़ की समय पर जाँच और उसमें आई गड़बड़ी को दुरुस्त करने को लेकर चौकसी बरती जाए तो इस तरह के हादसों से बचा जा सकता है। लेकिन देश भर में इस तरह अस्पतालों में आग लगने की घटनाएँ बार बार सामने आने के बावजूद बाकी जगहों पर उससे सबक नहीं लिया जाता और ज़रूरी सावधानी नहीं बरती जाती। अहमदाबाद में कोविड के मरीजों के इलाज के लिए विशेष रूप से चिन्हित जिन जिस अस्पताल में आग लगी, उसमें खबरों के मुताबिक आग लगने का कारण शॉर्ट सर्किट बताया गया है। ज़्यादातर बहुमंजिला इमारतों में शॉर्ट सर्किट को ही आग लगने के आम कारण के रूप में दर्ज किया जाता है। फिर ऐसा क्यों होता है कि समय रहते ऐसे उपाय नहीं किए जाते ताकि शॉर्ट सर्किट न हो और आग लगने जैसे हादसे से बचा जा सके। इससे बड़ी विडंबना और क्या होगी कि जिन अस्पतालों में लोग अपनी जान बचाने की उम्मीद में जाते हैं, वहाँ कई बार पहले ही जानलेवा हादसे उनका इंतज़ार कर रहे होते हैं। ऐसे तमाम मामलों में आमतर, आमतौर पर अस्पताल प्रबंधनों की लापरवाही का खामियाजा अस्पताल में आए मरीजों और उनके परिजनों को उठाना पड़ता है। शायद ही कभी ऐसा होता है कि सरकार की ओर से सभी अस्पताल प्रबंधनों पर नियमित निगरानी को एक ड्यूटी तरह देखा जाए, ताकि हर स्तर पर चौकसी बरतने और सभी गड़बड़ी को समय पर दुरुस्त करने का दबाव बना रहे। एक नियम या दिशा निर्देश जारी कर दिया जाता है, लेकिन उस पर कितनी संजीदगी से अमल होता है, उस पर निगरानी या सख्ती की ज़रूरत नहीं समझी जाती। यह बेवजह नहीं है कि अस्पतालों में आग लगने और नाहक ही लोगों के मारे जाने की घटनाएँ बार बार सामने आती रहती हैं। स्टॉप।